सब्सक्राइब कीजी रोजगार समाचार इंडिया चैनल को और घंटी को जरूर दबाए ताकि सबसे पहले आपको सरकारी परतियों रोजगार समाचा न्यूज और ताज आपडेट की जानकारी मिल सके नमस्कार मित्रो आज मैं आपको इस वीडियो के माध्धम से बताऊंगा कि जो रेलवे ग्रूप डी में एक लाग तीन हजार साथ सो गुन चालिस बंपर पोश्टी जो दो हजार गुनिस की वैकेंसी निकली है उसमें आपको अपना फोरम ओनलाइन किस परकार अपलाई करना है उसकी संपोर जानकरी मैं आपको step by step बताऊंगा इसलिए दोस्तों वीडियो को पूरा देखिए सबसे पहले तुम आपको बताऊंगा इसका official notice आप देख लीजिए उसको पढ़ने के पस्चात आपको इस परकार अपना फोरम step to step अपलाई करना है तो मैं आपको लिंक भ आने के पस्चात आपको सबसे पहले यहां जो आपको दिखाई दे रहे हैं select railway your choice तो आपको अपना choice जिस जगह से आप अपना फोरम अपलाई करना चाहते हैं railway के तो उस जगह को आप select कर सकते हैं तो rrb के जो भी हैं तो आप यहां देखिए मैं आपके सामने यहां सामने इस परकार का यह देश पढ़ने हैं यह धो निर्देश पढ़ने के पस्चांद दोस्तो यहां आपको यहां जो दिखायए रहे हैं बलीबाती है यानि कि आपसी जो चुन कंडिशन है वो आपने समझ लई हैं इसमें OK कर देना." okay करने के सभाएं 저 या submit button दिखाय दे रहा है इस submit button पर आपको किलिक करना है जो ही आप submit बटन पर के किलिक करोगे तो आपके सामने इस परकार का एक दूसरा नया पेज खुलेगा तो इसमें आम आंग रहा है आपको अपना नाम तो यहां आपको अपना नाम भर देना है मैं आपके सामने यहां नाम भर रहा हूँ दोस्तो आपको अपना नाम वही भरना है जो आपकी 10th की मार्क सीट में है फिर यहां री एंटर यानि कि आपको अपना नाम दुबारा से करना है दुबारा से सेलेक्ट कर रहा हूँ ऐसा करने के पस्चात आपको क्या करना है दोस्तो यहां नीचे चनना है यहां नीचे आपको दिखाई दे रहा है डेटो बर्थ तो आपको अपनी डेटो बर्थ डाननी है जो आपकी डेटो बरत है वो ही आपको डाननी है जो मैट्रिक्स में आपकी है तो इस परकार डानने के पस्चाथ यहां आपको अपने आधार कार्ड नंबर डानने है जो आपके आधार कार्ड नंबर है वो आपको डानना है मैं आपके सामने आधार कार्ड नमर डाल रहा हूँ आपको भी अपने आधार कार्ड नमर डालने के पस्चाथ यहां आपको अपने फादर्स का नाम डालना है जो आपके मैट्रिक में सेम होई डालना है ऐसा डालने के पस्चाथ आपको क्या करना है दोस्तो नीचे आपनी माता जी का नाम तो माता जी का नाम आपको select करना है फिर यहाँ नीचे चालना है दोस्तो यून्तम सेक्स ने की हो गेता तो आपको qualification आपको आपने ITI या 10th pass जो भी है वो select करना है किस board से pass की है वो board आपको यहाँ डारना है तो यहाँ नीचे आपको 10th में registration संक्या जो आपको अपने 10th में road number है आपकी जो certificate में registration संक्या है वो डानना है आपको यह डानने के पस्चाथ दोस्तों आपको क्या करना है जिस परकार मैं यह select कर रहा हूँ 10th की जो mark sheet में जो आपके certificate number है वो डानने के पस्चाथ यहाँ देखिए दोस्तों कौन सी सं में आपने पास की 10th काक्षा तो वो सं आपको डाननी है फिर आपको अपने mobile number डानने है mobile number डानने के पस्चाथ दोस्तों आपको क्या करना है mobile number को दुबारा से डानना है re-inter करना है आपको रेइंटर करने के पस्चा तो मोबाइल यहां आपको अपनी मेल आइडी डाननी है मेल आइडी डानने के पस्चा दोस्तों आपको क्या करना है यहां मेल आइडी को दुबारा से रेइंटर करना है मोबाइल नमर मेल आईडी डानने को पस्चात यहां आपको यहां कैप्चा दिखाई दे रहा है इस कैप्चा को डानना है यहां देखिए दोस्तों यहां कैपिटल में D है T फिर आपको X फिर S फिर यहां जो डिकलेरेशन यहां गोशना में टिक कर देना है और यहां सम्मिट बटन को आपको किलिक कर देना है किलिक कर देने के पस्ताज दोस्तों आप देख सकते हैं हम आपको दिखाना चाहेंगे अगर आप एडिटिंग अभी किस परकार के कोई editing करना चाहें, तो editing कर सकते हैं, किसी परकार के कोई घढवडी ना हो, फिर आपको क्या करना है, editing करना चाहें तो यहां, अगर confirm करना है, तो यहां confirm पे click कर दिजीगा, मैं confirm पे click कर रहा हूँ, फिर आपको क्या करना है Ett skipped star, you have successfully registered, तो आप भली बाती इसमें registered हो चुके हैं मैं इसका screenshot ले लेता हूँ तो क्या है कि दोस्तों ये registration नमबर और आपकी जो date बर्त है वो आपका password है इस पर ok कर देता हूँ जो ही आप ok करोगे तो आपकी mail id पर और mobile नमबर पर जो OTP गया है तो यहां आपको mail id का OTP यहां आपको अपने mobile नमबर का OTP डानना है फिर आपको नीचे डानना है capture फिर दोस्तों आपको इस परकार जो आपकी mail id पर OTP आया है वो डानना है यह डानने के पस्चा जो आपके mobile नमबर दर्ज की उन पर OTP आया है वो डानना है ऐसा डानने पट्चा नीचे जो आपको capture दिखाई दे रहा है वो capture डानना है फिर आपको यहाँ जो option दिखाई दे रहा है दोस्तो validate तो इस पे आपको किलिक कर देना है जूँ ही दोस्तों आप इस पे किलिक करोगे तो आपके सामनी इस परकार का page खुलेगा तो इस परकार का जो पेज खुल रहा है जिसमें आप देखिए यहां अप्लाई का उप्षन अप्लाई एडिट करना चाहें तो दोस्तों यहां देखिए इस पे आपको किलिक करना है इस पे किलिक करने के पस्चाथ आपको देखिए दोस्तों सेक्शनिक योगेता मांग रहा है section क्योगिता जो आपने qualify कर रहा है वो इसमें बढ़ना है फिर आपको nationality citizen of India community तो इसमें आपकी category select करनी है जिस category से आप हैं वो आपको भढ़ना है जिस परकार मैं इसमें OBC है तो OBC select कर लेता हूं फिर आपको क्या करना है दोस्तों यहां चलना है state तो state में आपको अपना राज़े select करना है जिस राज़े से आप फिलोंग करते हैं तो आपको अपना राज़े इसमें select कर देना है तो दोस्तों मैं इसमें इस परकार राज़स्तान select कर रहा हूं फिर आपको अपने जिले का नाम यहां select करना है जिले का नाम आपको सेलेक्ट करने के पस्चा दोस्तो या नीचे आपको अपनी काश्ट सेलेक्ट करनी है जो आपकी काश्ट वो आपको इसमें सेलेक्ट कर देनी है काश्ट सेलेक्ट करने के मस्चा थे आपको जेंडर मेल ही मेल सेलेक्ट करना है फिर आपको अपना धरम जो आपका धरम वो select कर लेना है क्या आप विकलांग है अगर है तो yes अन्यता आपको no कर देना है अगर आप एक सर्विसमेन है तो yes अन्यता no यहाँ आपको select कर देना है लिए अगर रेलवें से समन्दी तो आप विसंतान के करमचारी हैं तो यह संन्यता 9 क्या आर्थिक रूपसे पिछले बर के से उमीदवारे जिनकी वारसी का आई 50,000 रुपे से कम है 50,000 रुपे से तो यहां स्लेट कर देना है फिर यहां आपको जो option दिखाई दे रहा है यह जो capture यह आपको capture डानना इसमें capture डानने के पस्चा दोस्तों यहां आपको नीचे दिखाई दे रहागा submit तो इस submit पे आपको click कर देना है तो click करने के पस्चा दोस्तों यहां देखी यह जो पहली step वो complete हुई अब आपको क्या करना है आगे चाड़ना है यहां आपको select दी जा रहे हैं यहां कौन सी जज़े हैं तो उसमें आपको select कर लेना है तो दोस्तो इस परकार को option खुणने के पस्चाथ आपको क्या करना है यहां क्या बोल रहा है कि चुने गए railway के पात्र पदों की जो सूची नीचे दिखाई गई है उसमें आपको करम से select करना है कि सबसे पहले आपको कौन से जो इसमें railway के zone है वो select कर लेना है serial के अनुसार जिस परकार यहां पहला दूसरा जो भी आपको अच्छा लगे पहला जो आपको zone select करना है इसमें select कर सकते हैं तो जिस परकार select करने के पस्चाथ यहां serial नमर डानने के पस्चाथ नीचे चलना है नीचे जो आपको capture दिखाई दे रहा है वो capture डानना है फिर आ select करना है कि किस परकार bank से आपसे select करना है फिर यहां declaration फे click करना है click to process इस पर click करना है इस पर click करने के पस्चाथ आपको यहां बहुत सारी option ATM card से या net banking के माध्यम से जहां भी आप अपना जो फीस का बुकतान करना चाहरे हैं वो कर सकते हैं और दोस्तों आपको अपने फीस पस्चाथ आपको क्या करना अपने address से भरना है फीस refund की detail बनी है वो सभी भरने के पस्चाथ आपको अंत में जो आपकी photo upload करनी है photo इस पस्ट और साफ दिखाई दे और इसके साथी photo में आपका पना नाम डेटो फोटो डेटो बर्थ ऐसी photo ही लगानी है यहां उपको ने signature upload upload करना है यह सभी करने के पास जाते हैं आपको नंत में submit बटन कर देना क्लिके और आपको अपना form apply कर सकते हैं इस परकार तो दोस्तों किसी परकार को